नमस्कार, मैं विपुल सिंह आप सभी का हमारे YouTube channel BHU study capital पर एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के माध्यम से हम लोग बात करेंगे, समझेंगे BHU के एफिलिएटेड कॉलेजेस के बारे में, यानी BHU में कौन-कौन से एफिलिएटेड कॉलेजेस हैं, कितने एफिलिएटेड कॉलेज हैं और उसमें क्या-क्या सुविधाएं हैं, कितनी दूरी पर है और कहां पर है वो सारे कॉलेजेस। यानी BHU के एफिलिएटेड कॉलेज की हम लोग बात करते हैं, VKM की, VCW की, DAV PG की, AMPG की, ये सारे कॉलेजेस कहां पर हैं, कितनी दूरी है उनके BHU के मेन कैंपस से, ये बहुत सारे बच्चे जानना चाहते हैं। तो आज का ये डिटेल वीडियो होगा BHU एंड इस अफिलिएटेड कॉलेज के विषय में। इसमें मैं RGSC और महिला महाविद्यालय के बारे में भी थोड़ी सी चर्चा करूंगा। जो लोग इसे अफिलिएटेड कॉलेज समझते हैं वो भी इस वीडियो को ध्यान से देख लें, क्योंकि जिन भी बच्चों की अफिलिएटेड कॉलेज की काउंसलिंग आ रही है वो लोग कैंपस के बारे में जानना चाहते हैं, समझना चाहते हैं। तो ये वीडियो आप लोग ध्यान से देख लीजिएगा, मेरी बातों को ध्यान से सुन लीजिएगा। आपको BHU and its affiliated college के बारे में आपको जानकारी मिल जाएगी कि BHU के अफिलिएटेड कॉलेज कहां पर है, कौन सा कॉलेज आपको चयन करना चाहिए, कौन सा कॉलेज आपके लिए बेहतर होगा। तो चलिए शुरुआत करता हूं इस वीडियो की, लेकिन उससे पहले बता दूं कि जो लोग हमारे इस चैनल पर नया विजिट कर रहे हैं, यानी हमारा कोई पहला वीडियो आप देख रहे हैं, तो सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और बेल आइकन प्रेस कर लेंगे ताकि आपको लगातार BHU से रिलेटेड Update मिलती रहे। महिला महाविद्यालय मैंने स्लाइड तैयार किया हुआ है, ये साउथ कैंपस है RGSC, DAV PG, वसंत कन्या महाविद्यालय, AMPG और उसके बाद ये है वसंता कॉलेज फॉर वुमेन। हम लोग शुरुआत करते हैं एमएमबी यानी महिला महाविद्यालय से। तो सबसे पहले महिला महाविद्यालय को जो लोग कहते हैं एफिलिएटेड कॉलेज है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। महिला महाविद्यालय BHU का एफिलिएटेड कॉलेज नहीं है, ये एक ऑटोनॉमस कॉलेज है। इस चीज को ध्यान रखिएगा, महिला महाविद्यालय एक BHU का ऑटोनॉमस कॉलेज है, ये एफिलिएटेड कॉलेज नहीं है। महिला महाविद्यालय में वो सारी सुविधाएं हैं जो BHU के मेन कैंपस में है। हॉस्टल फैसिलिटी आपको महिला महाविद्यालय में मिलती है, ठीक है, बस की सुविधा मिलती है, लाइब्रेरी की सुविधा मिलती है, और जितनी सुविधाएं BHU के मेन कैंपस में है, जो BHU के मेन कैंपस के बच्चों के लिए, वो सारी सुविधाएं आपको महिला महाविद्यालय में भी मिल जाती हैं। और ध्यान रखेंगे कि ये एफिलिएटेड कॉलेज नहीं है, मैं एक बार फिर से आपको रिवाइज कर दे रहा हूं। अब चलते हैं हम दूसरे जगह पर अपना। हाँ, एक चीज देख लीजिए कि महिला महाविद्यालय का जो लोकेशन है वो BHU के मेन कैंपस में ही है और सबसे प्राइम लोकेशन यानी सबसे मेन लोकेशन पर मेन गेट से मुश्किल से 200 मीटर आगे महिला महाविद्यालय है। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और देखते हैं जरा राजीव गांधी साउथ कैंपस को। राजीव गांधी साउथ कैंपस को भी कुछ लोग अफिलिएटेड कॉलेज समझ लेते हैं, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। राजीव गांधी साउथ कैंपस जो है वो BHU का साउथ कैंपस है। जैसे आप देखे होंगे कि डीयू का जो है साउथ कैंपस होता है, नॉर्थ कैंपस होता है, वैसे ही राजीव गांधी साउथ कैंपस भी ये BHU का साउथ कैंपस है, ये एफिलिएटेड कॉलेज बिल्कुल नहीं है। ये लगभग BHU से 60 से 65 किलोमीटर की दूरी पर है। मैं एफिलिएटेड कॉलेज पर चलने से पहले इन दोनों की चर्चा इसलिए कर दे रहा हूं क्योंकि बहुत सारे लोग कंफ्यूज होते हैं कि महिला महाविद्यालय और RGSC क्या एफिलिएटेड कॉलेज है। 60 से 65 किलोमीटर की दूरी पर है, मिर्जापुर में है।
ठीक है, बनारस से सटा हुआ जिला है मिर्जापुर, वहां पर है। और इसमें भी बस की सुविधा मिल जाएगी आपको, लाइब्रेरी की सुविधा आपको मिलेगी, यानी सारी यहाँ पर भी वो सुविधाएं जो मेन कैंपस में आपको मिलती हैं। उसके बाद आपको हॉस्टल फैसिलिटीज भी यहाँ पर मिल जाएंगी। ठीक है, लेकिन ये अफिलिएटेड कॉलेज नहीं है, ये है साउथ कैंपस BHU का। अब हम लोग बढ़ते हैं BHU के अफिलिएटेड कॉलेजेस पर, जिसमें सबसे पहले बात करेंगे DAV पीजी कॉलेज की। DAV पीजी कॉलेज की सबसे पहली खासियत क्या है कि ये मेल और फीमेल दोनों के लिए है, यानी बॉयज और गर्ल्स दोनों के लिए है। पहली खासियत इसकी, BHU के अदर अफिलिएटेड कॉलेज, चाहे VKM हो, चाहे VCW हो, चाहे आपका, अ, AMPG हो, वहां पर सिर्फ फीमेल के लिए सीटें हैं, लेकिन DAV PG में मेल और फीमेल दोनों के लिए सीटें हैं। बात कर ली जाए हॉस्टल की, तो DAV में आपको हॉस्टल की सुविधा नहीं मिलती है। ठीक है, प्लेग्राउंड की मैं बात कर लूं तो आपको प्लेग्राउंड की सुविधा काम भर की मिल जाएगी, लेकिन कोई बहुत खास नहीं मिलेगा आपको। इसके साथ साथ आप लोग जानना चाहेंगे कि ये DAV PG है कहां पर, यानी BHU से कितनी दूरी पर है। तो BHU से आपको लगभग, मुझे लगता है कि मैदागिन आप लोग देखे होंगे, जो लोग नहीं जानते होंगे, मैदागिन का क्षेत्र जो है, मैदागिन कबीर चौरा, लोकेशन समझ लीजिए, आप लोग गूगल करेंगे आप लोगों को मिल भी जाएगा। मैदागिन कबीर चौरा लगभग BHU के मेन गेट से 10 किलोमीटर की दूरी मुझे लगता है कि मैदागिन कबीर चौरा आपको जाने में पड़ सकती है। ये खासियत या फिर जो भी चीजें रही, जो दूरी है, लोकेशन है, ये आपका रहा DAV PG college का। जो भी बच्चे यहाँ पर एडमिशन लेना चाहते हैं वो लोग इसको देख लें, समझ लें। अब जरा चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं वसंत कन्या महाविद्यालय, यानी वसंत कन्या महाविद्यालय यानी VKM। VKM में बात करें हॉस्टल की फैसिलिटी, सबसे पहले ये सिर्फ फीमेल के लिए है, यानी गर्ल्स के लिए है। हॉस्टल की फैसिलिटी आपको मिल जाएगी, प्लेग्राउंड भी आपको ठीक ठाक मिल जाएगा, और बाकी आपको स्टडी सर्कल, स्टडी रूम, ये सारी चीजें मिलेंगी। लेकिन यहाँ पर जो हॉस्टल की फीस है ना, ये हॉस्टल की फीस काफी ज्यादा है, चाहे किसी भी आप अफिलिएटेड कॉलेज की बात करें। इसलिए आप चाहे कैंपस का हॉस्टल लें, अफिलिएटेड कॉलेज का, या फिर प्राइवेट हॉस्टल लें, आपको कॉस्ट पेमेंट लगभग बराबर ही पड़ेगा, कम नहीं पड़ेगा। बात कर ली जाए VKM की, VKM के लोकेशन की, VKM कहां पर है इसकी चर्चा हम लोग कर लें तो VKM सबसे प्राइम लोकेशन पर अगर कोई BHU का अफिलिएटेड कॉलेज है तो वो है VKM यानी वसंत कन्या महाविद्यालय। BHU के मेन कैंपस से लगभग 5 से 6 किलोमीटर की हम लोग दूरी बता सकते हैं इसको। और ये कहां पर है? कमच्छा भेलूपुर। कहां पर? कमच्छा भेलूपुर, जो कि सबसे नजदीक अगर बात करें, सबसे नजदीक है कोई अगर कैंपस BHU के लिए अफिलिएटेड कॉलेज कैंपस से, तो वो है VKM। ये सिर्फ गर्ल्स के लिए है, गर्ल्स इसको प्रीफर कर सकती हैं। आप लोग देख लीजिएगा, समझ लीजिएगा, जिसको जहां बेहतर लगे, जो अफिलिएटेड कॉलेज बेहतर लगे उसमें आप लोग जा सकते हैं।
अब बात करते हैं AMPG यानी आर्य महिला पीजी कॉलेज। आर्य महिला पीजी कॉलेज की भी सेम कंडीशन है, सिर्फ गर्ल्स के लिए है और जो सुविधाएं बाकी कॉलेजेज में है, अफिलिएटेड कॉलेज में, वो सुविधाएं आपको आर्य महिला पीजी कॉलेज में मिलती हैं। बात कर ली जाए आर्य महिला पीजी कॉलेज की दूरी कितनी है, कि, कहां पर है ये, तो ये लगभग मुझे लगता है कि BHU के मेन कैंपस से अगर आप देखेंगे तो 8 किलोमीटर का इसका डिस्टेंस होगा और ये है चेतगंज। जब आप लोग गदौलिया से आगे बढ़ते हैं और अगले चौराहे पर जाकर के जब आप मुड़ते हैं वहां से चेतगंज, या फिर अगर आप सिगरा साइड से आते हैं तो भी आपके लिए सही पड़ता है। ये डिस्टेंस बहुत अधिक नहीं है, लेकिन एक प्रॉब्लम आती है आर्य महिला पीजी कॉलेज की, क्योंकि ये प्रॉपर ऐसे जगह पर है जहां पर काफी भीड़ भाड़ वाला एरिया है। वहां पर अगर आप कहीं दूर रहते हैं तो वहां पर आपको अप्रोच करने में, पहुंचने में थोड़ी सी समस्या आती है। बाकी इस कॉलेज, ये कॉलेज काफी बेहतर है, आप लोग प्रीफर कर सकते हैं गर्ल्स के लिए। सिर्फ फीमेल सीटें हैं, मैंने आपको यहां पर बता दिया, सिर्फ गर्ल्स के लिए। अब जरा आगे बढ़ते हैं और समझते हैं कि VCW यानी वसंता कॉलेज फॉर वुमेन ये कहां पर है। वसंता कॉलेज फॉर वुमेन की मैं थोड़ी सी वकालत इसलिए कर देता हूं क्योंकि वसंता कॉलेज फॉर वुमेन जो कॉलेज है, ये अगर BHU के मेन कैंपस के मैं बात बात करूं किसी कैंपस की, तो ये सबसे बेहतर कैंपस मेरे अकॉर्डिंग अगर एक कैंपस की तुलना में देखा जाए, पूरी तरह से डेवलप्ड कैंपस और एक जैसे कॉलेज का एक कैंपस होता है उस पूरे स्ट्रक्चर में है। चाहे इसके मैं हॉस्टल्स की बात कर लूं, बस फैसिलिटी की बात कर लूं, स्टडी रूम या फिर लाइब्रेरी की बात कर लूं, या फिर प्लेग्राउंड की बात कर लूं, या फिर पूरी तरह से कैंपस की बात कर लूं, सारी चीजों में ये ये जो कैंपस है ये काफी बेहतर है और काफी अच्छा कैंपस है। यहाँ का एनवायरनमेंट हो चाहे टीचर्स हो, सारी चीजें काफी बेहतर है। एक जो कमी क्या दिख जाती है इस कॉलेज में, सिर्फ एक ही कमी मुझे दिखाई देती है, वो है BHU के मेन कैंपस से जो डिस्टेंस की मैं बात कर रहा था, सबसे अधिक डिस्टेंस पर आपका ये आपका है VCW, लगभग 15 से ज्यादा ही मुझे लगता है मेन गेट से पड़ जाएगा, लगभग 15 किलोमीटर पड़ जाएगा। ये है राजघाट में, ठीक है, राजघाट। तो या तो आप वहीं का हॉस्टल ले लें जिन्हें इसमें एडमिशन लेना हो, या तो वहीं का हॉस्टल ले लें, या फिर ये राजघाट के आसपास आप हॉस्टल ले सकते हैं, आपके ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन जो लोग चाहें BHU के मेन कैंपस के आसपास रह करके फिर यहाँ पर जाकर के पढ़ना, तो उनको ये बस की सुविधा लेनी पड़ेगी, क्योंकि 15 किलोमीटर की दूरी काफी अधिक होती है और समय भी उसमें जाया होता है। बस यही एक कमी है इसमें। बाकी आप बात कर लें, ये कैंपस इतने बेहतर जगह पर है, एकदम गंगा के किनारे है, राजघाट के पास गंगा के किनारे है, तो एक मनोरम दृश्य जो होता है, जो एक पॉजिटिव एनर्जी आपको होती है, वो इस कॉलेज में मुझे दिखाई देती है। जब भी मैं इस कॉलेज में अगर घूमने जाता हूं, आपको ये एनर्जी आपको भी दिखाई देगी। तो मैंने चर्चा किया जो BHU के अफिलिएटेड कॉलेजेस हैं, DAV की मैंने चर्चा की मेल और फीमेल दोनों के लिए, VKM की चर्चा की, AMPG और VCW की चर्चा की। अब आप लोगों के मन में अगली क्वेरी होगी कि सर हम लोग कैंपस को देखना चाहते हैं और समझना चाहते हैं, तो मैं सोच रहा हूं कि अगले वीडियोस के माध्यम से आप लोगों को कैंपस के बारे में एक एक वीडियो दूंगा, हर एक कैंपस के बारे में, जिससे आप लोग अपने कैंपस के बारे में जिसमें जाना चाहते हैं उसके बारे में और डिटेल में आप लोग समझ सकें, उस कैंपस का ग्राउंड रिपोर्टिंग एक प्रकार से आप लोग देख सकें। दूसरी चीज, गर्ल्स को यह पूछना होगा कि सर ये जो आपने बताया VKM, AMPG और VCW, इसमें कौन सा कॉलेज बेहतर है, तो आप लोगों को मैंने सारी चीजें बता दी हैं, कुछ चीजें छूट गई हो या फिर आपको कुछ और जानना हो तो आप सभी कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, या फिर मेरे अकॉर्डिंग कौन सा आपको मैं प्रीफर करूं, अगर आप ये पूछना चाहते हैं आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। अगला वीडियो आप सभी के कमेंट के आधार पर जो आप लोग चाहेंगे, यानी अगर आप लोग चाहते हैं कि कौन सा कैंपस पूरी तरह से बेहतर है, यानी मैं सजेस्ट कर दूं कि आप इस कैंपस का प्रेफरेंस सबसे ऊपर रखें, यदि आप ये जानना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में आप लोग पूछ सकते हैं। फिलहाल ये वीडियो यहीं पर समाप्त करता हूं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ अधिक से अधिक शेयर करें और बहुत जल्द अगले वीडियोस के माध्यम से हो सकता है आपको ग्राउंड रिपोर्टिंग मिलेगी आपके सारे कॉलेज की, चाहे वो VKM हो, VCW हो, AMPG हो, DAV हो, उसकी ग्राउंड रिपोर्टिंग भी आपको मिलने वाली है या फिर मिल सकती है। फिलहाल इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को, नमस्कार। वीडियो का आप सभी लाइक जरूर करेंगे, शेयर जरूर करेंगे और चैनल पर जो लोग नया विजिट कर रहे थे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें। BHU से रिलेटेड सारी ऑथेंटिक अपडेट्स आपको यहाँ पर मिलती रहेंगी। बहुत बहुत धन्यवाद।